हमारे साथ मौझूद हैं बिहार सरकार के तिस सरार उधोग मंतरी समीर महासेट साहब तोर पे हम आये हैं और सारे लोग यहां इंडस्टलिस्ट हैं जो भी बिल्डर्स हैं सभी लोग के मन में एक भावना जरूर आना चाहिए जो पहले जितनी भी लाव उन्हें मिलती थी उसे ज्यादा लाव देने का काम करेंगे और इतना ही कहेंगे कि अगर पुरानी जितनी भी शरकारे आई जो लकीर जहां तक खीची गई उसी लकीर को आगे स्पीड करके हम आगे बढ़ाने का काम करेंगे चुकि सभी डिपार्टमेंट में अच्छे अच्छे लोग पहले भी थे आगे भी रहें लेकिन उद्योग विभाग का जो एक है जो पहली जो से खीचा हुआ लकीर है उसे ही हम बढ़ाने का काम कर रहे हैं इतना ही हम करना चाहाएं केंदर सरकार के दोरा मदद मिल रहा है मंतरी जी देखा जा केंदर सरकार से मदद लेने की अपेच्छा है हर एक चीज का प्रोजेक्शन देने की आपशकता है जितना हम दोरेंगे केंदर सरकार के पास केंदर सरकार भी चाहेगी कि बिहार को अगर डवलप नहीं करेंगे तो निश्ची तोर पे देख डवलप नहीं होगा वो सोच लिया है समझ लिया है और ये जानकारी भार सरकार को है कि अगर पूरे देश का GDP रेशियो तभी बढ़ेगा जब बिहार जैसे लोगों का GDP रेशियो बढ़ेगा पर काप्टा इनकम यहां का बढ़ेगा देश का बढ़ेगा तो नेच्रॉल है कि उनको भी आवशकता है और हमें भी आब शक्ता है इसलिए हम लोग मिल जूल करके इसे आगे बढ़ाने का काम करेंगे और आपके माध्यम से विशेस राज की दर्जा की बात नहीं करेंगे उनको देना है जब देना हो लेकिन special economic zones की बात करेंगे ताकि 15 साल का tax holiday मिलेगा तो जो आज ज्यादा महंग में आप जो ची खड़िद रहे हैं वो सस्ते में खर देंगे और जो भाड़ सरकार की नीतिया है जो दूसरे स्टेट के लिए आपने रिलाक्स किया है बिहार को भी रिलाक्स करें चुकि नेपाल एक ऐसा है अस्थाइस अम जब तक डैम नहीं बनांगे हमारा बिहार आगे करना पड़ेगा तभी जो बिल्डिंग में जो हमारा मेट्रेडियल है बालू की उडाही और गाद नियम को आपको सपोर्ट करना पड़ेगा उसी के चलते हैं नेपाल से पानी आता है और बेसलाइन ऊचा हो गया है फ्री में बालू हम किने भरने के लिए देंगे और तब तक इस तरफ भारा सरकार का उत्तर प्रदिस चले जए दूसरे उत्राइखंड चले जए पत्थर चून करके किने करसर में जा रहा है तो हमारे यहां किने बिल्डिंग मैटिरियल बहुत महगा है पत्थर का कीमत देख लीजे बालू का कीमत देख लीजे सिमेंट अल्लोह अब हर एक चीजों में देखिए, पियार सरकार मदद करना चाह रही है, यहां पर भार सरकार से मदद चाहते हैं. 2030 में विभाग का फर्स्ट एजंड़ा आपने क्या सेट करके रखा है? पहले से आजादी के बाद बजट रहा, डबल करने का प्रयास किया है, जितना खर्चा करिएगा बजट हम बढ़ाएंगे, तो सबसे बढ़ा चीज है, बजट बढ़ेगा तभी न हम आगे बढ़ाएंगे, तो पहला तो वही काम है, कि हम काम अच्छा करेंगे, पैसे लेंग केंदर सरकार को बिशेश सराज देना है, नहीं देना है, केंदर सरकार की उपर निर्भर है, बिभाग ने अपना फिक्स एजंडा फिक्स कर लिया है, और धोग बिभाग तेजगती से आगे बढ़ रहे हैं, हमारे सजोगी रंजन के साथ कोसलेंदर पटना से